आये दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल जिसका नाम है अप्टोपैड मेनिया हमने जो लाश्ट मैं अभी एक वीडियो बनाई थी धोलक पैच के उसके हम एडिटिंग देख लेते हैं आये वटाफट से हम एडिटिंग सुरू करते हैं और जितने भी लोगो आप एक लाइक जरूर कर दिजिए वीडियो को और आई ये वीडियो को सुण करते हैं सबसे बहले मैं आपको हैंड की रणिंग बता देता हूँ किस तरीके से हमने इस पैच बनाया था बहुत सिंपल है गाना जो है आपने भजन मों सुनाई है उसके इसाप से मैं आपको बता देता हूँ सिंपल चलेगा हमारे जो राइट है वो यहां पर एक्स की सेप लेगा या उल्टे जैट की तरह हम लोग इसको योज़ करेंगे लगातार चलेगा और यही इसकी रिपिटेशन लाश्ट तक रहेगी और यह वाला जो हैंड है लेफ्ट वाला वो सिंपल लेफ्ट राइट कॉलम पर रहेगा तो आए फटावट से देख लेते हैं पूरा प्रोसेस बजाने क्या है सिंपल है इस तरीके से यह सिंपल इसका बिल्कूल बजाने का पैटरन है आए फटावट से हम इस पैच की एडिटिंग देख लेते हैं मैं आपको बता देता हूं इस और इस पैच को मैंने खाली छोड़ा हुआ है और बाकी मैंने सिर्फ यहां पर वन टू थ्री फॉर्ट फाइब आप इसको म्यूट कर लें यहां आपको अपने इसाब से कोई भी इंस्ट्रूमेंट यहां रखना हो आप बिल्कुल रख लेजिए दोनों को मैं जो मैंने इस पैच में उसकिया हूं सिरफ यह वन टू तू त्री फॉर्ट फाइब और सिक्स चैपैड मैंने यहां पर यू रही हूं आए फटाफट से हम एड़ देख लेते हैं इस पैच की यहां पर मैंने डाला हुआ है जिसका लेवल है फिफ्टीन पेच है फोर डिके है इसका 25 सेंटर में इसका पैनल है कर्व इपी फोर है और एफ एक्स यहां पर जीरो है इसी के हम भी पार्ट में बात कर ले है कि यहां पर इसका लेवल है फिफ्टीन पिच है यहां पर टू डिके यहां पर टैन सेंटर में इसका पैनल है कर्व इपी फोर है और एफ एक्स यहां पर जीरो है इसी तरीके से हम यहां बात कर लेते हैं यहां पर एक बैंक में मैंने लगाया हुआ है इस कॉलम में एल सेविन जिसका लेवल 15 है पिच माइनस वन है डिके यहां पर 20 है सेंटर में इसका पैनल है कर्व ईपी 4 है और एफेक्स यहां पर जीरो है आए यहां पर हम इसी के भी पार्ट में हम लोग बात कर लेते हैं यहां पर मैंने इंस्ट्रुमेंट लगाया है इफी 15 जिसका लेवल यहां पर टैन है पिच यहां पर बन है यहां पर मैंने डिके रखाए जीरो पैनल यहां सेंटर में है कर्व ईपी 4 है और एफेक्स यहां पर जीरो है आई यह फटा-फट से हम लोग इस वाले पैच में देख लेते हैं यहां पर यह पार्ट में हमने फाइल-डिके है यहां पर जीरो पैनल सेंटर में है कर्व इपी-फोर है और एफ यहां पर फिफ्टीन है यहां पर देखिए इसका लेवल जीडों निकने हाँ तब विसकी साउंड सारिये बात में आ रिए क्योंकि अपर इसका लेवल किया है और यहां पर एफेक्स खोला हुआ है आईए इसी के हम भी पार्ट में बात कर लेते हैं यहां मैंने इस्ट्रुमेंट लगाया हुआ है आई थर्टी जिसका लेवल मैंने रखा है ट्वेल पिछ है यहां पर टू डिके है जीरो सेंटर में इसका पैनल है कर्व है ईपीफोर और एफेक्स है यहां पर लेते हैं यहाँ पर है यहां पर इसको सेंटर में इसका पैनल है करव इसका ऑफेक्स यहां पर बात कर लेते हैं यहां यहां जे 43 लगाया हुआ है मैंने इंस्टुमेंट लेवल यहां पर 12 है पिछ यहां पर 7 है डिके माइनस 9 पैनल सेंटर में है कर्व ईपी 4 है और एफेक्स यहां पर 0 है आई फटा-फट से हम इस कॉलम में बात कर लेते हैं यहां पर हम देखेंगे यह पार्ट में मैंने लग लगाया हुआ है और जीरो वन जिसका लेवल 15 है पिछ है 3 टिके है यां 31 सेंटर में इसका पैनल है कर्व ईपी 4 है और एफेक्स यहां पर 6 है आई फटा-फट से हम इसके भी पार्ट में बात कर लेते हैं भी बैक में मैंने क्या लगाया हुआ है मैंने यहां पर लगाया 29 जिसका लेवल 15 है पिछ है यहां पर जीरो डिके है 33 और यहां पर मैंने पैनल सेंटर में रखा है कर्व ईपी 4 है और एफेक्स मैंने यहां पर सिरफ टू रख्शी होई है अज बात कर लेते हैं यहां लाज्ट कॉलम में यहां पर मैंने यह बैंक में लगाया हुआ है पैनल है कर्व ईपी 4 है और एफेक्स यहां पर बिल्कुल जीरो रखा हुआ है आए इसके बी पार्ट में हम लोग बात कर लेते हैं एल 27 जो गुरू का साउंड होता है वो मैंने यहां लगाया इंश्रुमेंट और उसका लेवल मैंने 12 रखा है पिछ माइनस 5 है यहां पर इसका डिके है 31 सेंटर में इसका पैनल है कर्व ईपी 4 है और एफेक्स यहां पर जीरो है इसी के साथ यह पैच हमारा पूड़ा होता है आए फटा फट से हम लोग इसके डिले की जो हम सैटिंग देख लेते हैं सिंपल है जब हम यहां पर बाहर आएंगे यहां पर आप एडिट को दवाईए यहां पर आप एक बार एडिट दवाएंगे एक बार सिलेक्ट दवाएंगे तो यहां पर यहां पर लाइट मिडी पर चली जाएगी और एफेक्स ऑब्लिक पैडल में आप देखेंगे मैंने इंस्ट्रूमेंट रखा हुआ है 20 इसके लेवल पर हम जाएंगे वह हमारा 11 और यहां पर पिछ होगी इसकी 12 और यहां पर डिके यू 24 और यहां पर पैनल की जगे जब लाइट आएगी तो 10 रख देंगे करप पर लाइट आएगी तो हम यहां पर 16 रख देंगे इसी के साथ इस पैच की एडिटिंग पूरी होती है कहीं आपको बनाने में बजाने में दिक्कत आती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज झाओ झाओ प्रिटॉ झाओ झाओ टो की था BaS I